वेलकम दोस्तों यूटूब चैनल इस्टार इलेक्टिक में आपका स्वागत है दोस्तों मैं आप लोगों को आधा एच्पी मोटर का कनेक्शन कैसे किया जाता है यह बताने जा रहा हूँ देखिए दोस्तों यह आधा एच्पी का मोटर है यह मोटर अठाई सवार पिम का होता है यह मोटर दो पोल का होता है दोस्तों इस मोटर में रनिंग क्वायल और स्टार्टिंग क्वायल होता है यह रनिंग क्वायल है और यह स्टार्टिंग क्वायल है दोस्तों यह running coil है यह running coil की यह बड़ी लीड है और यह छोटी लीड है देखिए दोस्तों इसको यह छोटी लीड है और यह बड़ी लीड है दोस्तों यह starting क्याल की यह बड़ी लीड है और यह छोटी लीड है दोस्तों देखिए यह running है और यह starting है दोस्तों यह running lead की बड़ी वाली lead और यह दूसर के running coil की बड़ी वाली lead आपस में series की तरह जोड़ देते हैं इसको आपस में series की तरह जोड़ देते हैं फिर इसके बाद दोस्तों इसको जोड़ने के बाद यह starting की बड़ी lead और यह starting की बड़ी lead आपस में दोनों सीरीज की तरह जोड़ देते हैं जोड़ देते हैं इसके बाद दोस्तों देखते हैं दोनों जोड़ने के बाद इसमें एक लीड छोटी वाली रनिंग एक लीड छोटी वाली रनिंग यहां दोनों बच गए एक एया एक एया और इस टार्टिंग के एक एया लीड और एक एया लीड बढ़ गए इसके बाद दोस्तों हम कामर बनाते हैं कामर बनाने से पहले दोस्तों देखते हैं कि मोटर का कौन सा साइड से लीड निकला है देखें दोस्तों ये आगे का साइड ये पीछे का साइड है पीछे का साइड से lid निकला हुआ है इसके मतलब दोस्तों कि इस्टार्टिंग के भाय रोनिंग का जो लीड होती है आपस में जोड़ देने से यह कामन बन जाएगा और इसमें यह नीला वाला तार कामन के लिए हम जोड़ देंगे इसमें कामन के जोड़ने के बाद यह देखिए दोस्तों यह रनिंग का एक लीड बच गई और यह की स्टार्टिंग का दोस्तों अब रनिंग के जगा पे हम लाल का तार का रेट कलर का तार का हम चूड़कर है रनिंग की लीड निकालेंगे और यह स्टार्टिंग स्टार्टिंग में मैंने ग्रीन कलर का लीड निकाल रखा है दोस्तों देखे दोस्तों इस तरह यह कनेक्शन इसके बाद दोस्तों देखे मैंने रणिंग का एक लीड निकाल लिया एक स्टार्टिंग का लीड निकाल लिया इस तरह दोस्तों मोटर का यह कनेक्शन हो गया है देखे दोस्तों इसी तरह मैंने एक ड्राइंग बना रखी है देखे दोस्ते रनिंग का आयल का है और स्टार्टिंग का है इसका मैंने रनिंग का दोनों लीड आपस में सीरी जोड़ दिया है फिर उसमें से मैंने एक लीड यहां निकाला है और एक स्टार्टिंग का लीड लेकर मैंने कामर बना लिया और स्टार्टिंग का लीड लेकर मैंने स्टार्टिंग निकाल दिया और रॉनिंग का लीड लेकर मैंने रियर निकाल दिया इस तरह दोस्तों इस motor का connection किया जाता है देखे दोस्तों इस तरह से motor का connection हो गया अगर मेरी वीडियो आप लोगों को यह पसंद आई हो ते किरपया like, share, comment कर दे हाँ दोस्तों subscribe करना ना भूले धन्यवाद